हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। दोस्तों मैं विशाल आप सबका स्वागत करता हूं आप ही के चैनल में। उम्मीद है आप लोगों को वीडियोस पसंद आ रही होंगी। पसंद आ रही हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें दोस्तों, ताकि आपको हमारे चैनल से नोटिफिकेशन मिल जाया करे जब भी हम कोई नई वीडियो बनाया करें। तो दोस्तों आज की जो वीडियो है काफ़ी amazing होने वाली है। क्यों amazing होने वाली है वो आपको एंड तक देखकर पता चलेगा। तो वीडियो को ज़रा सा स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा और जानिएगा आज की वीडियो में क्या-क्या क्वालिटीज़ हैं, क्या-क्या इसके अच्छे फ़ायदे हैं आज की वीडियो के। ओके तो दोस्तों, तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। बेल आइकन को दबाने से आपको नोटिफिकेशन मिला करेगी हमारी फर्दर अपकमिंग वीडियोस की और हमें मोटिवेशन मिला करेगी अच्छी और नई वीडियोस बनाने की। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं स्टार्ट। दोस्तों यूट्यूब पे हाल ही में बहुत सारे फीचर्स अपडेट हुए हैं, बहुत सारी नई नई Settings आई हैं जिनके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ओके दोस्तों, कुछ Settings हैं जो काफ़ी मज़ेदार हैं, तो आप उनको एंड तक देखेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। ओके दोस्तों, चलिए दोस्तों सबसे पहले जैसे देख सकते हैं आप यहाँ पे एक वीडियो स्टार्ट है, ऑलरेडी यहाँ पे रनिंग एक वीडियो है। ओके दोस्तों, चलिए हम एक काम करते हैं, पहले साउंड को थोड़ा कम कर लेते हैं। ओके दोस्तों, तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे जैसे ही आप वीडियो को देखेंगे तो पहले दोस्तों क्या होता था वीडियो में, आपको अगर जूम करना है यानी कि फुल स्क्रीन करना है, जैसे कि आप देख सकते हैं ये छोटी स्क्रीन पे आ रहा है, आपको फुल स्क्रीन पे करना है तो देख सकते हैं राइट लोअर कॉर्नर पे ये वाला बटन है, इसको दबाएंगे तब जाके ये फुल स्क्रीन होता था। ओके दोस्तों, अब दोस्तों इसे दोबारा से ऐसे कर लेते हैं। ओके दोस्तों, ये सीन पहले होता था, अब क्या है दोस्तों, अब सीन क्या हो गया है, अब अगर आपको आपकी स्क्रीन जूम करनी है यानी कि फुल स्क्रीन करनी है तो आप कैसे कर सकते हैं, आपको क्या करना है, वीडियो पे नीचे से ऊपर तक एक अपने फिंगर या थंब के साथ थोड़ा सा ड्रैग करना है यूं करके, और ये आपकी वीडियो इस तरीके से हो जाएगी आराम से फुल स्क्रीन पे। ओके दोस्तों, तो आप इजीली इसे कर सकते हैं। ये हमारी एक सेटिंग अपडेट हुई है। ओके दोस्तों, और यहाँ पे और भी कुछ सेटिंग अपडेट हुई है जिनके बारे में बताता हूँ। एक सेटिंग अपडेट हुई है दोस्तों, यहाँ पे देख सकते हैं ये एक टोगल सा आ गया है यहाँ पे। ओके दोस्तों, ये ऑटो प्ले ऑन और ऑफ का है। ये काम क्या करेगा दोस्तों, जैसे ही आपकी एक वीडियो ख़त्म हो गई है तो अगर ये ऑन है दूसरी वीडियो अपने आप कंटिन्यू हो जाएगी, अदरवाइज़ अगर ये ऑफ है तो वो कंटिन्यू नहीं होगी। ओके दोस्तों, ये वीडियो ख़त्म हो जाएगी, वो वहीं पे स्क्रीन रुक जाएगी। तो ये है हमारी सेटिंग नंबर दो। ओके दोस्तों, दोनों सेटिंग काफ़ी मज़ेदार आई हैं। ओके दोस्तों, चलिए आगे बढ़ते हैं। अब दोस्तों तीसरी सेटिंग के लिए आपको क्या करना होगा, आपको जाना होगा आपकी प्रोफाइल पे। प्रोफाइल पे आप जैसे ही जाएंगे यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग में।
सेटिंग में जाने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, नोटिफिकेशन पे जाना है। नोटिफिकेशन पे जाने के बाद यहाँ पे शेड्यूल डाइजेस्ट के नाम से एक सेटिंग आ चुकी है जो नोटिफिकेशन की है। अब इसका काम क्या है दोस्तों? दोस्तों बहुत सारी Settings ऐसी होती हैं जिनमें आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को दबाते हैं और उनकी नोटिफिकेशन जब भी कोई चैनल का जो मालिक है, चैनल का जो ओनर है, चैनल को जो भी चला रहा है मालिक, वो जब भी वीडियो डालता है उसकी नोटिफिकेशन आपको आती है। लेकिन आप उस टाइम बिजी होते हैं तो आप वो नोटिफिकेशन नहीं देख पाते हैं। आप कॉलेज में होते हैं, ट्यूशन में होते हैं, ऑफिस में होते हैं, नहीं देख पाते हैं, किसी भी काम में बिजी होते हैं। अगर आप चाहते हैं कि एक पर्टिकुलर टाइम पे जब आप फ्री हों तब वो नोटिफिकेशन आए, तो आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे टाइम सेट कर सकते हैं। यहाँ पे टाइम सेट कर दीजिए, डिलीवरी टाइम, जैसे ही आप टाइम सेट कर देंगे उसी टाइम पे आपको सारी नोटिफिकेशन आया करेंगी। ओके दोस्तों, आप यहाँ से इसे सेट कर सकते हैं। जैसे कि मेरा सेवन पी एम का टाइम हो रखा है सेट, लेकिन मैंने ये ऑन नहीं कर रखा। मैं इसे ऑन कर दूंगा, सात बजे मुझे पूरे दिन की नोटिफिकेशन आ जाएंगी। ओके दोस्तों, काफ़ी कूल फीचर है, इसे यूज़ कीजिएगा। ये थी हमारी सेटिंग नंबर तीन। चलिए दोस्तों वापस से बैक आ जाते हैं। अब सेटिंग नंबर चार जानते हैं। आपको दोबारा से प्रोफाइल पे जाना है, फिर आपको सेटिंग पे जाना है, देन आपको जाना है जनरल पे। ओके तो ओके दोस्तों, तो जनरल पे आने के बाद दोस्तों अब एक सेटिंग यहाँ पे आई है जो कि काफ़ी amazing है। क्या वो सेटिंग है मैं आपको बताता हूँ। दोस्तों ये सेटिंग आई है it's bed time. Bed time यानी कि दोस्तों आप बहुत ज़्यादा चलाते हैं यूट्यूब। अब दोस्तों एक टाइम होता है जब आपको रेस्ट भी चाहिए होता है, तो ये सेटिंग जो सेकंड नंबर की सेटिंग है ये आपको रेस्ट देगी। यानी कि कहने का मतलब है आप यहाँ पे टाइम सेट जैसे ही कर देंगे तो उस बीच में नोटिफिकेशन आपको आती रहेगी यूट्यूब से कि इट्स योर बेड टाइम, और आपको आपका फ़ोन साइड में रख देना है और जब तक आप बंद नहीं करेंगे चालू होता रहेगा, ये आपको नोटिफिकेशन देता रहेगा। तो ये आपको रिमाइंड कराने के लिए कि आपका बेड टाइम हो चुका है, आप सो जाइए या फिर जो भी आपको करना है आप कर लीजिए और यूट्यूब को छोड़ दीजिए। ओके दोस्तों, इसके अलावा अब आते हैं सेटिंग नंबर पाँच पे। ओके दोस्तों, सेटिंग नंबर पाँच जो आपको बताएगी जूम टू फुल स्क्रीन। दोस्तों पहले वीडियो में क्या होता था, पहले वीडियो में ये होता था कि आपकी जो वीडियो है वो कुछ अगर वीडियो जिसने भी बनाई है वो फुल स्क्रीन पे नहीं आती थी। तो अब ये आ गया है जूम टू फुल स्क्रीन। आप जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे आपकी जितनी वीडियो है वो पूरी वीडियो आपकी फुल स्क्रीन पे आएंगी, स्क्रीन को फिल करते हुए आएंगी स्पेस में, यानी कि दोनों लेफ्ट और राइट साइड पे कोई भी ब्लैक स्क्रीन नहीं रहेगी। तो ये अच्छा फीचर है। तो ये फीचर्स हैं जो कुछ अपडेट हुए हैं, और भी बहुत सारे फीचर्स हैं जो अपडेट होते रहते हैं और जो अपडेट हुए हैं जिनके बारे में आपको फर्दर बताता रहूँगा। ओके दोस्तों, तो उम्मीद है दोस्तों ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय दोस्तों।